Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY. 18 January 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहली जो न्यूज़ हम ले रहे हैं वो है पाक का मक्की वैश्विक आतंकवादी घोषित। इस न्यूज़ को हम इसलिए कवर नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये पॉलिटिकल न्यूज़ है और जो प्रधानमंत्री मोदी हैं उन्होंने भाजपा के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बोला है कि जो लोकसभा चुनाव में 400 दिन शेष बचे हैं, 365 दिन तो हो गए आपके, आज से अगर आप फरवरी सॉरी जनवरी से काउंट करते हैं तो इसमें लगभग 60 दिन और जोड़ लीजिए या 50 दिन और जोड़ लीजिए, यानी कि फरवरी में या मार्च स्टार्टिंग में इसकी अधिसूचना आ जाएगी कि किस किस डेट में चुनाव होने हैं और अप्रैल और मई में चुनाव हो जाएंगे। तो इसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाजपा कार्यकर्ताओं से एकजुट होकर सेवा में जुट जाने को बोला है, यानी मतदाताओं की सेवा में जुट जाने को बोला है। भाजपा ने उनके लिए क्या किया है, केंद्र सरकार ने उनके लिए क्या किया है और आगे क्या करेंगे, ये सब बातें मतदाता को बताने का जो जिम्मा है वो कार्यकर्ताओं पर छोड़ दिया है और कार्यकर्ताओं से बोला है कि वो अपनी पूरी ऊर्जा के साथ आगामी चुनाव के लिए लग जाएं। तो इस न्यूज़ को डिस्कस नहीं करेंगे, नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं जो है पाक का यानी पाकिस्तान का मक्की वैश्विक आतंकी घोषित। देखिए ये है मक्की और इसे लश्कर तोयबा के जो संस्थापक है लश्कर तोयबा का हाफिज सईद, उसका करीबी माना जाता है और ये करीबी रिश्तेदार भी है उसका। तो पाकिस्तान को आतंकवाद के मुद्दे पर एक गहरा घाव लगा हुआ है क्योंकि ये जो अब्दुल रहमान मक्की है इसे पिछले एक साल से भारत वैश्विक आतंकवादी घोषित कराने के लिए यूएनएससी में कई बार आवेदन दे चुका था, सिफारिश कर चुका था, लेकिन चीन अपने वीटो पावर के द्वारा इसे आतंकवादी वैश्विक आतंकवादी घोषित होने से रोक दे रहा था। लेकिन फिर से जून 2022 में जून 2022 में भारत और अमेरिका ने संयुक्त रूप से ये प्रस्ताव यूएनएससी के पास रखा कि इसे वैश्विक आतंकवादी घोषित किया जाए। इस पर चीन इस बार वीटो पावर नहीं लाया और उसने इसे माना कि हाँ, इसे वैश्विक जो आतंकवादी है उसे घोषित किया जाना चाहिए। भारत ने सुरक्षा परिषद का जो फैसला है उसका स्वागत करते हुए कहा है कि आतंकवाद के खिलाफ अपना अभियान भारत हमेशा जारी रखेगा और उसमें यूएनएससी की महत्वपूर्ण भूमिका है और वो भी उसे निभाता रहेगा। विदेश मंत्रालय के जो प्रवक्ता हैं अरिंदम बागची, उन्होंने भी कहा कि आतंकवादियों के खिलाफ विश्वसनीय और ठोस कार्रवाई के लिए भारत अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की मदद करता रहेगा। सुरक्षा परिषद का यह कदम वाकई में माइलस्टोन साबित हो सकता है और इस क्षेत्र में आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई करने और आतंकी ढांचे को खत्म करने के लिए एक प्रभावशाली कदम माना जा सकता है।
अगर हम इसमें बात करें तो जो सुरक्षा परिषद में ये फैसला लिया गया उसका असर क्या होगा? देखिए, उसका असर ये होगा कि सुरक्षा परिषद के जितने भी सदस्य देश हैं उनको भी इस, इसको प्रतिबंधित करना होगा, इसकी गतिविधियों पर नज़र रखना होगा और उन इसके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी और जो आतंकी फंडिंग है उसको रोकना होगा, यानी कि उनकी फंडिंग बंद करनी होती है, कानूनी कदम भी उठाना पड़ता है। अगर हम बात करें पहले की तो पूर्व में लश्कर और जैश के सरगना हाफिज सईद और अजहर मसूद के खिलाफ भी भारत सफलतापूर्वक अभियान चला चुका है। अजहर महमूद को चीन ने वर्ष 2009 से 2019 तक वीटो के जरिए बचाया था, लेकिन बाद में अंतर्राष्ट्रीय दबाव के आगे उसे झुकना पड़ा और उसने अजहर महमूद को और हाफिज सईद को अंतर्राष्ट्रीय घोषित आतंकवादी घोषित करवाया था, यानी कि अपना वीटो पावर यूज नहीं किया था। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ में जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ, उनका एक स्टेटमेंट है कि भारत से हुए युद्ध से सीख चुके हैं सबक, यानी कि वो तीन बार सबक सीख चुके हैं। और इन्होंने ये जो बातें बोली हैं वो दुबई के एक टीवी चैनल अल अरबरिया में स्टेटमेंट दिया है, यानी कि इंटरव्यू में ये सब बातें बोली हैं। उन्होंने हालांकि ये बातें तो बोल दी, लेकिन पहले तो ये बोला उन्होंने कि भारत के साथ रिश्ते हम बनाना चाहते हैं, भारत पाकिस्तान सबक सीख चुका है, कई बार उन्होंने भारत के साथ सीधी लड़ाई लड़ी तो उसमें जीत नहीं पाए हैं। और जो प्रधानमंत्री हैं भारत के नरेंद्र मोदी, उनके साथ कश्मीर जैसे ज्वलंत मुद्दे को हम बैठकर बातचीत के जरिए हल करना चाहते हैं। इन्होंने तो ये स्टेटमेंट दे दिया, उसके आधे से एक घंटे बाद ही पाकिस्तान विदेश मंत्रालय का स्टेटमेंट आया कि भारत को फिर से कश्मीर में 370, जम्मू कश्मीर में 370, अनुच्छेद 370 लागू कर देना चाहिए। तो ये जो दोहरा रवैया है पाकिस्तान का, ये एक घंटे के अंदर ही देखने को मिल गया। अगर हम बात करें भारत की पाकिस्तान के साथ कब कब युद्ध हुआ है, 1965 में हुआ है, 1971 में और 1999 में, जिसमें तीनों युद्ध में पाकिस्तान को बहुत बुरी हार मिली है और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से भी उसको काफ़ी कुछ सुनना और झेलना पड़ा था। हाल के महीनों में ये तीसरा मौका था जब शरीफ सरकार ने भारत के साथ रिश्ते सुधारने की बात कही थी, लेकिन और वो फिर वो पलट भी गया। पाकिस्तान के इन बयानों पर भारत की कोई टिप्पणी नहीं आई है, क्योंकि इन बयानों को भारत गंभीरता से नहीं लेता है। और पाकिस्तान इन दिनों चौतरफा मुसीबत में भी घिरा हुआ है। आपने न्यूज़ चैनल्स में देखा होगा, न्यूज़पेपर में भी आप पढ़ते होंगे कि राजनीतिक अस्थिरता के कारण उसकी आर्थिक स्थिति बहुत बिगड़ चुकी है। अगर हम सिर्फ एक बात करें कि आटा जो है उसकी कीमत बहत्तर से सौ रुपये किलो चल रही है, एक किलो आटे की कीमत बहत्तर से सौ रुपये किलो चल रही है। तो यानी समझ लीजिए जो एक नॉर्मल परिवार है, अगर वो गरीब परिवार है तो किस तरीके से अपना पालन पोषण करेगा। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं।
आरवीएम पर चुनाव आयोग फिलहाल नहीं हटेगा पीछे। अब देखिए, रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो प्रेजेंटेशन दिया गया था परसों, उसकी न्यूज़ को हमने कल डिस्कस किया था इसी दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण में, जिसमें आठ राष्ट्रीय दल और लगभग बावन छोटे जो राजनीतिक दल होते हैं, क्षेत्रीय दल होते हैं, उनको बुलाया गया था, जिसमें सभी दलों ने एकजुट होकर इस मत को कैंसिल कर दिया था और ये बोला था कि जो सबसे अहम है कि जो लोग वोट नहीं देते हैं, अगर हम 2019 की बात करें तो जो लोकसभा का इलेक्शन था 2019 का, उसमें 30 प्रतिशत वोटरों ने वोट ही नहीं दिया था। तो जो विपक्षी दल है उन्होंने बोला कि आप इस पर फोकस करिए कि ये जो 30 प्रतिशत छूट गए थे वो इस बार कम से कम 40 से 45 परसेंट हो जाएंगे अगर आप इस पर ध्यान नहीं देंगे, और आरवीएम को अभी आप फिलहाल के लिए टाल सकते हैं। लेकिन चुनाव आयोग भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। पहले इन्होंने इस पे लिखित जो आपत्ति मांगी थी राजनीतिक दलों से, विपक्षी दलों से, उसकी डेट थी इकतीस जनवरी, जिसे बढ़ाकर अब 28 फरवरी कर दिया गया है। तो आयोग ने आरवीएम का प्रोटोटाइप भी तैयार कर ही लिया है और निश्चित ही राजनीतिक दलों के सामने इसे प्रस्तुत करने के पहले उसने खुद इसकी परख की होगी। और वैसे अगर हम बात करें तो चुनाव आयोग ने मतदाताओं को इस बात का अधिकार दिया है कि वो जहां रहें वहां अपनी वोटर लिस्ट में नाम जुड़वा लें, लेकिन मतदाता क्या करते हैं कि अपने मूल स्थान से ना तो अपना नाम कटवाते हैं और ना ही नौकरी या काम धंधा छोड़कर वोट देने के लिए अब जहां रहते हैं या मूल निवासी हैं जहां के, वहां नहीं जाते हैं। ऐसे में आयोग आरवीएम के जरिए उन्हें वोटिंग की सुविधा मुहैया कराने की तैयारी कर रहा है। इसके जरिए एक साथ पचहत्तर निर्वाचन क्षेत्रों में मतदान की सुविधा सुनिश्चित हो सकेगी, लेकिन विपक्षी दल अभी इस पर एकजुट नहीं है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ है, बीएसएफ के पूर्व DG Pankaj Kumar Singh deputy NSA चुने गए हैं और एनएसए कौन है? अजीत डोभाल। जो ये पंकज कुमार सिंह हैं ये अ, अभी तक बीएस बीएसएफ के डीजी थे और ये इकतीस अगस्त इकतीस अगस्त 2001 में बीएसएफ की कमान इन्होंने संभाली थी। सॉरी 2021 में इन्होंने बीएसएफ की कमान संभाली थी और बीएसएफ प्रमुख रहे थे। और अगर हम बात करें तो ये रिटायर हुए हैं 31 दिसंबर 2022 को, यानी कि 15 से 16 दिन बाद ही ये फैसला ले लिया गया कि ये डिप्टी एनएसए होंगे और इसके लिए लेटर भी जारी कर दिया गया है। पंकज कुमार सिंह जो हैं वो 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इनके जो फादर थे, पंकज कुमार सिंह के पिता, उनका नाम था प्रकाश सिंह, वो उन्नीस सौ उनसठ बैच के आईपीएस अधिकारी थे और वो भी बीएसएफ के डीजी रह चुके हैं और उन्होंने ही जो सीबीआई है या फिर आप कह सकते हैं कि मतलब जो इनके फादर थे पंकज कुमार सिंह के प्रकाश सिंह, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर करी थी, जिसके बाद से सरकार ने खुफिया ब्यूरो, सीबीआई प्रमुख, विदेश सचिव, रॉ प्रमुख और केंद्रीय गृह सचिव को दो दो साल की निश्चित अवधि का कार्यकाल देना प्रारंभ किया था। तो अब इनका कार्यकाल कैसा रहेगा और ज़िम्मेदारी कैसी रहेगी, ये आने वाला समय बताएगा, क्योंकि एनएसए जो हैं अजीत डोभाल, उनकी कार्यशैली से सभी लोग वाकिफ हैं। नेक्स्ट है, चीन के वाटर वॉर के खिलाफ रणनीति बनाने में जुटा भारत। देखिए एलएसी पर किस तरीके से तनातनी है, उसके बीच चीन जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी के पानी को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है। ब्रह्मपुत्र जो नदी है, जिसे भारत में ब्रह्मपुत्र बोला जाता है, उसे चीन में यालुंग तांग यालुंग सांगपो बोला जाता है। चीन में यालुंग सांगपो बोला जाता है और चीन जो है इस नदी पर साठ हजार किलो मेगावाट की, साठ हजार, सॉरी, साठ हजार मेगावाट की एक पन बिजली परियोजना बना रहा है और इसके लिए बहुत बड़ा डैम बना रहा है। अगर हम इस पूरे नदी की बात करें, ब्रह्मपुत्र नदी की, तो इसकी जो कुल लंबाई है 2880 किलोमीटर है, जिसमें 1700 किलोमीटर एरिया जो है वो चीन में पड़ता है, ये मतलब तिब्बत में पड़ता है और तिब्बत को आप जानते हैं कि चीन अपना क्षेत्र मानता है। और भारत के साथ ही ब्रह्मपुत्र जो है वो बांग्लादेश में भी बहती है। अब जबकि भारत और चीन के रिश्ते लगातार बिगड़ रहे हैं, इस चुनौती से निपटने में भारत लगातार जुटा हुआ है और गंभीर कोशिश भी कर रहा है। इसी कोशिश के तहत भारत अपने इलाकों में बड़ी पन, पन बिजली परियोजनाओं पर विचार कर रहा है। अभी वहां 2000 मेगावाट की सुबानसिरी परियोजना पूरी होने वाली है और 2880 मेगावाट क्षमता की दिबांग परियोजना की भी अंतिम मंजूरी का इंतजार है। यानी 6500 मेगावाट क्षमता की परियोजनाओं के लिए विभिन्न स्तर पर अध्ययन चल रहा है। यानी कि टोटल जो है अरुणाचल प्रदेश के साथ टोटल मिलाकर 11,200 मेगावाट क्षमता की जो परियोजना है पन बिजली परियोजना, वो भारत कर रहा है और 60,000 की जो पन बिजली परियोजना है वो सॉरी चीन कर रहा है। तो चीन लगातार चुनौती बनता जा रहा है भारत के लिए और भारत भी अब इसका जवाब देने के लिए कई छोटे-छोटे डैम बना रहा है, लेकिन चीन एक साथ बहुत बड़ा 60,000 का एक साथ डैम बना रहा है और भारत 2000, 2800 और बाकी 6500 का अलग-अलग तीन डैम बना रहा है।
भारत में बिजनेस वीजा देने पर अधिक जोर। देखिए एच वन वीज़ा या फिर आप कह सकते हैं कि बाइडेन प्रशासन ने ग्रीन कार्ड आवेदकों की अहम श्रेणी और कुछ वीज़ा श्रेणियों में प्रीमियम प्रक्रिया को विस्तार देने की योजना की घोषणा की है। खास तौर पर विदेशी छात्रों के प्रशिक्षण से संबंधित आवेदनों पर विशेष रूप से विचार किया जाएगा। भारत के साथ जो संबंध है वो अमेरिका के हमेशा ही ठीक रहे हैं और इस समय तो ठीक माने जा सकते हैं। और बिजनेस वीजा जारी करने पर विशेष ध्यान भी दिया जा रहा है। भारत में इस प्रक्रिया को रफ्तार देने के लिए वह यहाँ अपने कर्मचारियों की तादाद भी बढ़ा रहा है। अगर हम बात करें अमेरिकी वाणिज्य सहायक उप मंत्री यानी कि commerce for global market Arun Venkataraman ने मंगलवार को बताया कि यहाँ छात्रों को वीजा जारी करने में खासी प्रगति हुई है और इसकी फीस बढ़ा दी गई होगी, बढ़ा दी गई है और इस न्यूज़ को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। इसीलिए मैं बोलता हूं कि आप दैनिक जागरण या फिर किसी भी न्यूज़पेपर को पढ़िए। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप इस वीडियो को देखिए। हम इस वीडियो में उन्हीं न्यूज़ को कवर करते हैं जो एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होती हैं और उसमें हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताते चलते हैं। तो जो 460 डॉलर अभी तक लगता था उसे लगभग 900 डॉलर और 900 डॉलर से 1100 डॉलर तक कर दिया गया है, यानी कि फीस को दोगुने से भी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। तो इसके बाद जो आप कह सकते हैं कि जो विदेश में जाना या सॉरी अमेरिका में जाना कहीं ना कहीं थोड़ा सा महंगा भी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से। बिजनेस पेज में हम पहली न्यूज़ ले रहे हैं कि 5G के कुशल पेशेवरों की कमी बड़ी चुनौती है। देखिए, भारत लगातार टेलीकॉम सेक्टर में आगे बढ़ रहा है और 5G तकनीक आ चुकी है और ये 5G जो तकनीक है वो पैर पसारने के साथ साथ देश के विभिन्न सेक्टर भी अपनाने के लिए इसको तैयार हैं। लेकिन संभावनाओं का रास्ता तो नज़र आ रहा है, लेकिन जो कुशल पेशेवर हैं वो अभी तैयार नहीं है। अगर हम बात करें कि 2025 तक देश में 2.2 करोड़ प्रशिक्षित पेशेवरों की आवश्यकता होगी और वर्तमान में देश में प्रशिक्षित जो प्रशिक्षित पेशेवर हैं कि मांग और आपूर्ति के बीच 28% का अंतर है, यानी कि जितनी ज़रूरत हो है और अभी जितने हैं उनमें 28% का गैप है। सरकार ने इस दिशा में कदम तेज किए हैं और देश भर में 50 ट्रेनिंग लैब खोलने की तैयारी भी की है। इसमें अगर हम बात करें टेलीकॉम सेक्टर स्किल काउंसिल ने आकलन किया है कि निकट भविष्य में cloud computing, network function virtualization, software defined networking, application network, cloud security and blockchain, artificial intelligence, robotics आदि में 5G तकनीक के कुशल युवाओं के लिए रोजगार की अपार संभावनाएं होंगी। विशेषज्ञों का मानना है कि ऑटोमोबाइल, मैन्युफैक्चरिंग, हेल्थ केयर और शिक्षा क्षेत्र भी आने वाले समय में तेजी से 5G तकनीक को अपनाएंगे। इस तरह पूरी तरह 5G तकनीक का लाभ उठाने के लिए 2025 तक देश में 2.2 करोड़ स्किल्ड मैन पावर की जरूरत होगी।
नेक्स्ट न्यूज़ है कि चीन में 50 वर्षों की दूसरी कम आर्थिक वृद्धि दर देखने को मिली है। अब इसमें जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें यह बताया गया है कि 2022 में चीन ने सिर्फ 3% की वृद्धि दर दर्ज करी है, आर्थिक वृद्धि दर, और इससे पहले 1974 में इन्होंने किया था 2.3% का, यानी कि ये दूसरा सबसे कम आंकड़ा है। तो ये चीन के लिए हालांकि चिंताजनक है, लेकिन चीन आपको पता है कि इन सब आंकड़ों को छुपाता है और अपनी मनमानी करता है। तो इसमें बताया कि पिछले 50 वर्षों में चीन की अर्थव्यवस्था में यह दूसरा सबसे कम वृद्धि है। 2021 में चीन की आर्थिक वृद्धि दर 8.1% थी। अब देखिए 2021 में 8.1% और 2022 में 3%, कितना बड़ा गैप देखने को मिला है। एनबीएस यानी राष्ट्रीय सांख्यिक ब्यूरो जो चीन का है, उनके आंकड़ों की अगर बात करें तो 2022 में चीन का जो सकल घरेलू उत्पाद है वो 121.2 लाख करोड़ युआन यानी सत्रह दशमलव चौरानवे लाख करोड़ डॉलर रहा। इसमें आधिकारिक लक्ष्य के मुकाबले 5.5% की गिरावट दर्ज की गई है। इस नीति के ही चलते जो अब आर्थिक वृद्धि दर का कम होना सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है, जो चीन की कोविड पॉलिसी है, जीरो कोविड पॉलिसी, सख्त प्रतिबंध लगाना, जो प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र हैं उनमें सख्त प्रतिबंध लगाना कह सकते हैं, लॉकडाउन लगाना, ये सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है इतना बड़ा गैप होने का आर्थिक वृद्धि दर में। अगर हम 2022 की चौथी तिमाही यानी अक्टूबर से दिसंबर के दौरान चीन की आर्थिक वृद्धि दर की बात करें तो वार्षिक आधार पर 2.3% रही है, जो तीसरी तिमाही में 3.9% थी। इस अवधि के दौरान चीन के अधिकांश बड़े और औद्योगिक शहरों में लॉकडाउन लगा हुआ था। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज है कि ब्राजील, जर्मनी व नीदरलैंड बने भारत के प्रमुख निर्यात बाजार। अगर हम वैश्विक जो चुनौतियां हैं, भारत लगातार नए बाजार की तलाश करता रहता है और इस दिशा में सफलता भी नजर आ रही है। यही कारण है कि जो ब्राजील है, जर्मनी है और नीदरलैंड है, ऐसे देशों के साथ जो भारत व्यापार कर रहा है, तो भारत के पहले 10 निर्यातकों में इन ये देश शामिल हो गए हैं। अगर हम सब टॉप 5 देशों की बात करें तो ये देखिए, ये है अमेरिका, जो निर्यात का जो परसेंटेज है वो उनसठ दशमलव पाँच सात है, यूएई के साथ तेईस दशमलव एक तीन है, नीदरलैंड के साथ तेरह दशमलव छः सात, चीन के साथ ग्यारह दशमलव जीरो तीन और बांग्लादेश के साथ आठ दशमलव सात सात। इसमें चीन के साथ सबसे ज़्यादा कमी देखने को मिली है। वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय के अनुसार चालू वित्त वर्ष में अप्रैल दिसंबर के दौरान ब्राजील को निर्यात में पिछले वर्ष वित्त वर्ष की समान अवधि की तुलना में तिरसठ दशमलव छह दो प्रतिशत तो नीदरलैंड को निर्यात में अड़सठ दशमलव छियासी प्रतिशत की बढ़ोतरी देखने को मिली है। यूएई के साथ मुक्त व्यापार समझौता होने की वजह से चालू वित्त वर्ष में अप्रैल दिसंबर में निर्यात में पंद्रह दशमलव चालीस प्रतिशत की वृद्धि रही है, लेकिन चीन और बांग्लादेश को निर्यात में गिरावट देखने को मिली है। नेक्स्ट न्यूज है इंटरनेशनल पेज से, चीन की जनसंख्या में छह दशक में पहली बार आई है गिरावट। दुनिया की जो सबसे बड़ी आबादी वाला देश है चाइना है। चाइना जिसकी जनसंख्या में वर्ष 1961 के बाद यानी कि छह दशक में पहली बार गिरावट दर्ज की गई। अगर हम 2022 में देश की आबादी आठ लाख पचास हजार घट गई है, वो बहुत बड़ा आंकड़ा है ये। चीन के राष्ट्रीय सांख्यिकी ब्यूरो की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में देश की जनसंख्या एक दशमलव चार एक सात सात अरब थी, जो पहले जो एक साल पहले एक दशमलव चार एक दो छह अरब थी। संयुक्त राष्ट्र के विशेषज्ञों का अनुमान है कि इस वर्ष भारत सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। सांख्यिकी ब्यूरो की रिपोर्ट ऐसे समय आई है जब चीन की आर्थिक वृद्धि दर पांच दशक में अपने दूसरे सबसे निचले स्तर पर है, यानी कि दो दशमलव तीन और तीन प्रतिशत। संयुक्त राष्ट्र जो हमने अभी बिजनेस पेज में डिस्कस किया था, और संयुक्त राष्ट्र के जो आर्थिक व सामाजिक मामलों के विभाग की ओर से हाल में जारी विश्व जनसंख्या संभावना 2022 की रिपोर्ट है, उसके अनुसार वर्ष 2050 तक भारत की जनसंख्या एक दशमलव छः छः आठ, सॉरी, जो भारत की जनसंख्या है, हाँ, एक दशमलव छः छः आठ अरब होने की संभावना है, जो चीन की संभावित वो एक दशमलव तीन एक सात आबादी से अधिक होगी। नेक्स्ट न्यूज है कि डिजिटलीकरण से भ्रष्टाचार के विरुद्ध मिल रही है मदद, मांडविया। देखिए, स्विट्जरलैंड के दावोस में जो विश्व आर्थिक मंच की बैठक चल रही है उसको संबोधित करते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने मंगलवार को कहा कि डिजिटलीकरण से भारत में स्वास्थ्य सेवा, चिकित्सा, शिक्षा व मेडिकल की पढ़ाई के क्षेत्रों में बड़ा प्रोत्साहन देखने को मिला है। साथ ही इसमें भ्रष्टाचार के खिलाफ सुरक्षा भी मिली है, जो डिजिटल हुआ है सब कुछ उसकी वजह से। दावोस में डब्ल्यू ई एफ की वार्षिक बैठक जो चल रही है 2023 के मौके पर मंगलवार को भारतीय उद्योग परिसंघ और परामर्श कंपनी द्वारा आयोजित सत्र को संबोधित करते हुए स्वास्थ्य मंत्री ने कहा, भारतीय नागरिकों के मेडिकल रिकॉर्ड को डिजिटल करने से उनके ब्यौरों के चोरी होने का कोई खतरा नहीं है। Health and health care community के डिनर के दौरान विश्व के नेताओं का आह्वान करते हुए मांडविया ने कहा कि आप सब भारत के साथ मिलकर दुनिया को एक स्वस्थ भारत, स्वस्थ दुनिया बनाएं। भारत सरकार हील इन इंडिया पहल के जरिए चिकित्सा पर्यटन को संस्थागत रूप दे रही है। भारत को अवसर की भूमि बताते हुए उन्होंने सभी भागीदार देशों को इसका लाभ देने का न्योता दिया है।
चलिए उसके बाद कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है जिसे डिस्कस करें। तो ये आज का 18 जनवरी 2022 का, सॉरी 23 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।